मैं इसलाम अदिन खान और आप देख रहे हैं प्रहाटेप्स एक तरफ जहां रमजान का महीना चल रहा है तो वही दूसरी तरफ येरुश्यलम की अलक्सा मस्जित पर इसराइली पुलिस के छापे के बाद तनाव की सिति बन गई है इस बीच गाजा पट्टी से कम से कम नव रोकेट दागे गए हैं जबकि इसराइल की और से हवाई हमले भी किये गए हैं अलक्सा मस्जित में तोड़ फोर फाइरिंग और मारपीट से जुड़े कई ऐसे वीडियो शोसल मीडिया में काफी वाइरल भी हो रहे हैं मीडिया रिपोर्ट के मताबिक 5 अपरेल की शाम को इसराइली पुलिस ने यरुशिलम की अलक्सा मस्जित पर छापा मारा पुलिस का कहना था कि छापे मारी मस्जित में आंदोलनकारियों को घुसने से रोकने के लिए की गई रमजान के चलते मस्जिद परिसर में काफी भीड थी पुलिस ने कहा कि मस्जिद में उनके उपर पथराव किया गया वही फिलिस्तीनियों का दावा है कि छापे मारी के दौरान इसराइली पुलिस ने श्टेंगंद और रबर की गोलियों का इस्तमाल किया जिसके चलते करिक 50 लोग खायल हुए है आरोप है कि पुलिस ने नमाज अदा कर रहे लोगों पर हमला किया है वही सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहे वीडियो में भी पुलिस मस्जिद में कुछ लोगों की पीटाई करती हुई देख रही है लोगों को टॉर्च की रोश्नी में लाठी डंडो से पीटा जा रहा है इधर गाजा पट्टी से रॉकेट दागे गये हैं जिसके जबाब में इसराइल ने हवाई हमले भी किये हैं खबर है कि इसराइली टैंकों ने हमास के ठीकानों पर भी गोला बारी की है फिलिस्तीन के इस्लामी संगठन हमास ने रॉकेट ठमलुक की जिम्मेदारी तो अभी तक नहीं ली है लेकिन अल-अक्सा मस्जित पर छापे मारी को लेकर प्रतिक्रिया देने की बात जरूर कही है वहीं हिंसा को लेकर इसराइल के प्रधार मंत्री बेंजाबमीन नेत्नियाहु ने कहा है कि कुछ चरमपंथी मस्जित के अंदर थे वो हतियारों, पत्थरों और आतिष्ट बाजी का इस्तिबाल कर खुद को बचा रहे थे उनके चलते ही ये इस्थिती पैदा हुई है इसराइल के टेंपल माउन पर यथा इस्थिती बनाय रखने के लिए प्रतिबत है हम हिंसक चरमपंथियों को इसे बदलने के अनुमती नहीं देंगे और फिलिस्तिनी राष्टपती महमूद अब्बास के प्रवक्ता नबी अबू रूद ने कहा है कि हम पवित्र अस्थलों पर सीमा पार करने के खिलाफ कबजे की चेतावनी दे रहे हैं इससे बड़ा विश्वोर्ट भी हो सकता है बताजे कि यरुश्यलम के पुराने शहर में इस्थित अलक्सा मस्जित इस्लाम का तीसरा सबसे बवित्र अस्थल माना जाता है रमजान के दौरान यहाँ पर हजारों लोग प्रार्थना करने के लिए इकठा होते हैं